नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है विजयदशमी और दीपावली पर्व पर यह विशेष लेख उग्रवाद से ग्रसित था श्री राम का बचपन। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि वैदिक राष्ट्र पर हम लगातार वेद के सिद्धांतों से जुड़े विषय आपके लिए लेकर आते हैं, इसीलिए वेद प्रचार के इस अमूल्य कार्य में हमारा सहयोग करें। वैदिक राष्ट्र को लाइक करें, शेयर करें, सबसे सब अपने मित्रों के साथ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करना ना भूलें। आइए विषय की ओर चलते हैं। विषय आज का उग्रवाद से ग्रसित था श्री राम का बचपन। आज मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के चित्र और उनकी मूर्तियां धड़ल्ले से पूजा की जा रही हैं, किंतु उनके जीवन में क्या क्या समस्याएं आई, उन समस्याओं का किस किस प्रकार से उन्होंने निराकरण किया, उनके जीवन में कौन कौन से गुण थे जो आज हमें सुमार्ग पर चलाकर कुपथ से बचा सकते हैं, इस ओर किसी भी राम पूजक का ध्यान ही नहीं जा रहा है। जो श्री राम की मूर्ति बनाकर उनकी पूजा को ही अपना धर्म समझ रहे हैं, आज के इस युग में उनकी मूर्ति की पूजा करें या ना करें, किंतु उनके चरित्र को, उनकी योजनाओं को उग्रवाद का मुकाबला करने के लिए उनकी नीतियों को अपनाने की महती आवश्यकता है। अतः आज हमें उनके बाल्यकाल से यौवन काल तक जो जो समस्याएं उनके सामने आई, उन समस्याओं का उन्होंने किस धैर्य, साहस, वीरता से मुकाबला करते हुए सब समस्याओं का निराकरण किया, इस प्रकार की घटनाओं को हम आपके सामने रखने का यत्न करते हैं, जिनके प्रेरणा लेकर आज भी हमें आवश्यकता है इनसे प्रेरणा लेने की। आज देश में कुछ उसी प्रकार की अशांत उग्र अवस्था बनी हुई है, जिससे समाधान के लिए श्री राम के समान ही हम और हमारी आज की सरकार कदम उठाए, इसकी आज अत्यधिक आवश्यकता है। आज हमें मूर्ति में बस रहे श्री राम की नहीं, उस राम की आवश्यकता है जिसने पिता के एक शब्द को ही अपना ध्येय बनाकर चौदह वर्ष तक जंगल में निवास करना अपने को कर्तव्य माना, जबकि यह आदेश पिता दशरथ ने कभी दिया ही नहीं था। यह तो माता कैकेयी ने श्री राम को मात्र बताया ही था कि मैंने तेरे पिता से यह वचन मांगे थे। मात्र इतना सुनकर ही श्री राम ने वन गमन कर लिया। श्री राम वन जा रहे थे तो उनकी सहधर्मिणी माता सीता जी ने भी महलों के सुख को त्याग कर अपने पति के साथ जाने का निर्णय ही तत्काल कर लिया। अनुज लक्ष्मण, जिन्होंने पहले ही श्री राम की सेवा का संकल्प ले रखा था, उन्होंने भी कभी यह नहीं सोचा कि भाई मरता है तो मुझे क्या लेना देना। नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं किया। जंगलों के अभूतपूर्व कष्टों और महलों के सुख सुविधा से कहीं अधिक उत्तम मानते हुए उन कष्टों को उनके साथ जाने का ही अपना अभिमान माना, अधिमान किया दिया, उनको अधिक महत्व दिया, इसे ही अपना धर्म मान लिया उन्होंने। यदि उस समय राजकुमार भरत और शत्रुघ्न भी अयोध्या में होते तो वह अवश्य ही उनके साथ वनों में चले गए होते। इस प्रकार के माता और पिता के सच्चे अर्थों में भक्त श्री राम का प्रेरणादायक जीवन था, जिसे आज संसार को केवल अपनाने के अथवा उसकी पूजा मात्र से ही कुछ नहीं मिलेगा, अपितु उसके जीवन में समान अपने आप को बनाने का प्रयास करने से ही संभव हो पाएगा चीज़ें, माता पिता को वृद्धाश्रम जाने से बचा पाएगा। अतः आओ हम सब मिलकर श्री राम के सामने समय समय पर आई कुछ समस्याओं को जानने का प्रयास करते हुए यह भी जानें कि उन्होंने किस प्रकार उन समस्याओं का सामना किया।
और इनको पार किया। आज भी हमारे देश में कुछ उस काल जैसी अवस्था बनी हुई है। विदेशी आंखें दिखा रहे हैं, घर के अंदर लोग भी हमारे शत्रु बनकर बैठ गए हैं। इस अवस्था में हम श्री रामचंद्र जी के जीवन से कुछ सीखते हुए इन सब परिस्थितियों का सामना करने की शक्ति अपने अंदर पैदा करें। इसके लिए हमें पहले उनके पिता राजा दशरथ के समय की राजनीतिक परिस्थितियों का विचार करते हुए इस बात पर विचार भी करना होगा कि क्या श्री राम को केवल भरत को राज देने के लिए ही जंगलों में भेजा गया होगा या फिर इसके पीछे कोई राजनीति रणनीति भी छुपी हुई हो सकती है। इस प्रकार का विचार करने पर जो तथ्य निकल कर आते हैं वह इस प्रकार हैं। लंका के राजा रावण की आंखें भारत के लगभग सब राज्यों पर, विशेष रूप से अयोध्या के राज्य पर थी, जो उस समय एक बूढ़े राजा दशरथ के आधिपत्य में था, तो भी देश का सबसे बड़ा और सबसे सुदृढ़ राज्य था। रावण एक अत्यधिक कुटिल राजा था और नवीनतम शस्त्रों का स्वामी था। वह अपनी प्रत्येक नीति में साम दाम दंड भेद की नीति को अपनाता था। उसके नेतृत्व में भारत के प्रायः सभी क्षेत्रों में उसके भेजे हुए उग्रवादी कार्यरत थे। जिस प्रकार विगत दिनों में हमारे आज के समय भारत में पाकिस्तान के उग्रवादी आकर उग्रवाद के कार्य करते रहते हैं और आज भी इस प्रकार का ही प्रयास कर रहे हैं। जिस प्रकार आज कश्मीर में इससे पूर्व तक भारत के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में बम फटते रहे हैं, यहाँ के लोगों से लूटपाट, उनकी मारकाट होती रही है। इसके लिए किसी प्रकार का सीधा युद्ध कभी भी फलदायी नहीं होता। इसके लिए कुछ नीतियाँ बनानी होती हैं, कुछ नीतियाँ लंबे समय के लिए और कुछ नीतियाँ छोटे समय के लिए। इन नीतियों पर चलते हुए ही फल मिल पाता है। दशरथ इस समय तक निसंतान था, जिसने भी कुछ अत्यंत दीर्घकालीन नीतियाँ बनाई इन्होंने और इन नीतियों पर कुछ समय कार्य भी किया कि अयोध्या का सौभाग्य ही कहें कि राजा की इन तीन रानियों से लगभग एक साथ ही चार संतानें हुई, वह भी चारों पुत्र। कहा तो यह भी जाता है कि इन चार भाइयों की एक बहन भी थी जिसका नाम शकुंतला था, उसका विवाह एक ऋषि के साथ हो गया। खैर, चार पुत्र संतानों के होने से इस राज्य को कुछ शक्ति मिली। इन संतानों को बड़े योजनापूर्ण ढंग से शस्त्र विद्या के साथ ही नीति की शिक्षा भी दी गई। इस प्रकार की उत्तम शिक्षा दी गई कि राजकुमार छोटी आयु में ही बड़े बड़े महारथियों के साथ मुकाबला करते हुए विजय प्राप्त कर सकें। इनके गुरु लोग भी अपने समय के अद्वितीय गुरु थे। उस समय गुरु विश्वामित्र एक बहुत बड़े वैज्ञानिक ऋषि थे। यह ऋषि नित्य यज्ञ अनुसंधान करते थे। उनके यज्ञ का केवल आज के अग्निहोत्र तक ही सीमित नहीं था, अपितु सब प्रकार की विद्याओं में, इसमें शस्त्र विद्याओं को भी समाहित किया जावे, शस्त्र बनाने, शस्त्रों को प्रयोग करने, दोनों ही में अपने काल में अद्वितीय ऋषि थे। अयोध्याधीश ने इस ऋषि से शिक्षा अपने बच्चों को दिलवानी चाहिए, किंतु वह सीधे रूप से बच्चों को उनके पास भेजते तो संभव था कि उस समय के उग्रवादी के नेता रावण को अच्छा न लगता और ऐसा न होने देता। भले ही इस समय तक भाइयों ने अत्यधिक शस्त्र विद्या तो प्राप्त कर ली थी, किंतु कुछ अत्यधिक उपयोगी विद्याएं इस प्रकार की थी जिन्हें केवल गुरु विश्वामित्र ही समझते थे, दे सकते थे। संभवतः इस उद्देश्य को लेकर कोई योजना बनाई गई हो और उस योजना के अंतर्गत ऋषि विश्वामित्र जी उन दो बालकों को शिक्षित करने के लिए यह बहाना बनाकर अयोध्या ले आए हों कि उनके यहाँ यज्ञ के राक्षस लोग विरोध करते हैं और यज्ञ शोधशाला जहाँ बम आदि शस्त्र बनाए जाते थे भंग कर देते हैं, उन राक्षसों से रक्षा के लिए यह दो बालक उनके साथ भेज दिए जावें।
संभवतः दशरथ द्वारा राम लक्ष्मण को उनके साथ भेजने से इनकार भी योजना का ही एक भाग रहे होंगे, जो बाद में स्वीकारते हुए दोनों भाइयों को उनके साथ भेज देते हैं। यह दोनों बालक जब अयोध्या से ऋषि आश्रम जनकपुरी के निकट जब था जा रहे थे तो मार्ग में ही गुरु ने शिष्यों की परीक्षा लेने के लिए कहा कि यहाँ से उनके आश्रम को जाने के लिए दो मार्ग हैं, एक बहुत लंबा किंतु संकट विहीन, तो दूसरा मार्ग छोटा किंतु संकटों से भरा हुआ, क्योंकि इस क्षेत्र में रावण की बहन ताड़का रहती थी जो बहुत ही उग्रता के साथ आक्रमण करके यहाँ से निकलने वालों को समाप्त कर देती हैं। उसके साथ उसका छोटा बेटा और एक भतीजा खर और दूषण इस क्षेत्र में आतंक मचाते हैं। वीर बालकों ने इसे अपनी परीक्षा एक ही उत्तम अवसर मानते हुए इस परीक्षा का इस छोटे मार्ग को ही अपनाना स्वीकार किया। कहा भी है कि इस मार्ग में आने वाले इन दुष्टों को भी देखना चाहते हैं वह। परिणाम स्वरूप इस मार्ग से ही वह आगे बढ़े और इस मार्ग में ही उन्होंने ताड़का और उसके भतीजों से मुकाबला करते हुए उन्हें मार्ग से खदेड़ दिया और सफलतापूर्वक बिना किसी हानि के आश्रम पहुंच गए। दूसरे दिन जब इन ऋषियों ने पुनः अनुसंधानात्मक कार्य आरंभ किया, यज्ञ आरंभ किया, तो यह तीनों दुष्ट फिर मार्ग में रोड़ा बन गए। इस यज्ञ के रक्षक के रूप में अपने धनुष, उस समय संभवतः विनाशक शस्त्रों को धनुष कहते थे, जिस प्रकार आजकल रॉकेट अथवा भयंकर शस्त्र किसी विशेष साधन से चलाए जाते हैं, इस प्रकार ही जिस साधन से शस्त्र छोड़ा जाता था उसे संभवतः धनुष कहा जाता हो और जो शस्त्र अथवा बम छोड़ा जाता था उसे बाण कहते हों। जयपुर के जयगढ़ दुर्ग पर अंदर एक तोप पड़ी है। इस तोप को आज भी जयबाण तोप नाम से जाना जाता है। यह मेरे कथन की संतुष्टि करता है। बाण लेकर तैयार खड़े थे क्योंकि दोनों बालकों को बालक मात्र समझते हुए एक दिन पूर्व ही उनसे दुष्ट पराजित हो चुके थे। इस कारण उनसे डर भी रहे थे, उनसे लोहा भी लेते हुए उन्हें हराना भी चाहते थे। इस कारण इस शोधशाला रूपी यज्ञ को ध्वस्त करने के लिए वह छुप कर आक्रमण कर रहे थे, किंतु राम और लक्ष्मण के शस्त्र उन्हें कुछ भी करने नहीं दे रहे थे। संभव है कि यह अवस्था अनेक दिन तक अनवरत रूप से चलती रही हो और अंत में एक दिन आया हो जब एक एक करके इन तीनों का दोनों भाइयों ने अंत कर दिया। इस प्रकार अब यहाँ निवास कर रहे शोधार्थी ऋषियों को निर्विघ्न अपने शोध रूपी यज्ञ को संपन्न करने का अवसर मिला। संकट काल में जब कोई वीर राजकुमार राज्य का राजकुमार किसी अन्य शक्तिशाली राज्य से संबंध बना लेता है तो उसकी शक्ति दोगुनी हो जाती है। उसके सामने कोई भी दुष्ट टिकवाने का साहस नहीं कर पाता। गुरु विश्वामित्र जी का यज्ञ निर्विघ्न चलने लगा, किंतु देश के दूसरे भागों में यही संकट बना था। इस कारण अयोध्या को और भी अधिक बलशाली बनाने की आवश्यकता इस मुनि ने अनुभव की और इन दोनों बालकों को लेकर जनकपुरी में हो रहे स्वयंवर में चले गए। स्वयंवर में किसी भी देश का राजा शर्त पूरी करने में सफल नहीं हुआ तो गुरु की आज्ञा से रामचंद्र जी ने अपनी परीक्षा दी और इस परीक्षा के लिए रखे गए पुराने धनुष को तोड़कर सीता से विवाह कर लिया। इसके साथ ही राजा दशरथ की प्रार्थना को स्वीकार करते हुए सीता की दूसरी बहन और चाचा की दोनों बेटियों का विवाह भी दशरथ के अन्य तीन पुत्रों के साथ एक न टूटने वाला बंधन अयोध्या और जनकपुरी में बन गया। इन दोनों के मिलने से अयोध्या की शक्ति अत्यधिक बढ़ गई और इसके साथ ही जनकपुरी भी दूर दूर तक जनकपुरी का भी कोई शत्रु नहीं रहा। हम अनुमान लगाते हैं कि अयोध्या को सुरक्षित रखते हुए दानवों से अयोध्या अथवा भारत को बचाने के लिए ही इन दोनों महाशक्तियों के मध्य होने वाले युद्ध को भारत से बाहर ले जाने का प्रयास अयोध्या का रहा होगा, जबकि रावण की भी यही इच्छा थी कि युद्ध हो तो लंका में हो, ताकि अयोध्या की सेना को ना तो ठीक से खाने को कुछ मिल सके, ना ही शस्त्रास्त्रों की यथा समय आपूर्ति हो पावे। अयोध्या की सेना यहाँ तक कि भूखी ही रहे और शस्त्रों के अभाव से दफन हो जावे। इस योजना को बहुत समय पूर्व ही बना लिया गया होगा। इस योजना के अनुसार राजा दशरथ का विवाह जब रानी केकई से हुआ तो उनके साथ ही एक दासी भी भेज दी गई, ताकि समय समय पर बनाई जा रही योजनाओं को पूरा करने के लिए वह अपनी रानी को विवश करती रहे। इस योजना के एक अंग के रूप में ही संभवतः जब राम को राज्य देने की घोषणा की गई तो दासी केकई ने अपने पति के लिए लिए गए दो वचनों को आज मांगने का उत्तम समय बताते हुए कहा कि एक वचन में अपने बेटे भरत को राज्य दिलवावे और दूसरे वचन में राम को एक दो नहीं अपितु पूरे चौदह वर्ष तक के वनों में रहने के लिए कहे। इससे यह लक्षित होगा कि राक्षस लोग समझेंगे कि अयोध्या के राजकुल में टूट हो गई है और अब अयोध्या को यहाँ सफलता से, सरलता से झपट सकते हैं। परिणाम स्वरूप श्री राम अपनी पत्नी सीता सहित भाई लक्ष्मण के साथ वनों को चले गए। यह समाचार को सुनकर विदेशी दुष्टों ने आनंद की कोई सीमा न रही हो, किंतु इस बात को नहीं जानते थे वे कि वनों में भी प्रत्येक कदम पर अयोध्या की सेना वेश बदलकर श्री रामचंद्र जी का सहयोग कर रही थी। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार पूर्व पाकिस्तान के अंदर सन उन्नीस सौ इकहत्तर में भारतीय सेनाओं ने बांग्लादेश की सेनाओं का वेश बनाकर वहां पाकिस्तान की सेना के साथ युद्ध करते हुए मुजीबुर रहमान और भारत उनके साथियों की रक्षा की ओर पाकिस्तान की सेना के एक लाख सैनिकों को बंदी बनाकर भारत ले आए, बांग्लादेश को पाकिस्तान के चंगुल से निकालकर एक आज़ाद देश बना दिया। चाहे बाली की घट को हटाना हो, चाहे सुग्रीव की सहायता की घटना हो, हनुमान से मिलाना हो, यह सब अयोध्या की योजना से ही हो रहा था। योजना में फूट का दिखावा करते हुए वनों में श्री राम को निरंतर अयोध्या की ओर से सहयोग मिल रहा था, जिन कारणों से अपने प्रत्येक प्रयास में वे सफल होते हुए निरंतर रावण के निवास लंका की ओर बढ़ रहे थे। लंका का राजा रावण इस बात को अंत तक नहीं जान पाया होगा कि यहाँ अयोध्या का एक षड्यंत्र है जो उसके विनाश के लिए रचा गया होगा। इस कारण रावण इन दोनों भाइयों पर वनमार्ग में लगातार कुटिलता चलता रहा और यह दोनों भाई रावण की इन कुटिल चालों को ध्वस्त करते हुए निरंतर आगे बढ़ते चले गए। इस समय तक वह अपने योजना के अनुसार जो भी गुप्त निर्णय लेकर आए थे उन सबको बड़ी सूझबूझ से सफल करते हुए आगे बढ़ रहे थे। इन चरणों में ही रावण के बेटे और बहनों सुबाहु आदि का भी राम ने मुकाबला किया और उनकी विशाल सेना के सैनिक को भी जीवित, एक भी सैनिक को जीवित नहीं छोड़ा, इन दोनों को नरक भेज दिया। इसके पश्चात इन दोनों भाइयों के सामने रावण की बहन शूर्पणखा आती है। उसकी पति की तो मृत्यु हो चुकी थी, अतः राक्षसों में यह परंपरा उन दिनों चलती थी कि एक विधवा स्त्री पुनः विवाह कर सकती है। इस कारण उसने पहले श्री राम और फिर लक्ष्मण को लुभाने का प्रकट प्रयास किया। राम और लक्ष्मण नहीं चाहते थे कि एक महिला पर अस्त्र उठाएं।
शस्त्र उठाएँ। इस कारण वह उसे समझाते रहे, किंतु वह किसी भी प्रकार मान नहीं रही थी। तो लक्ष्मण ने उसे इतना बुरा भला कहा कि वह इस अपमान के घूंट को पीकर अपने भाई रावण के पास चली गई। उसे कहा कि इन दोनों भाइयों ने उन्हें इतना अपमानित किया कि वह अपमान कभी नहीं भूल सकती। बदले की आग में वह भड़क रही है। इस अपमान के लिए आज भी बहुत सी महिलाएँ अपनी पुत्र वधु और बच्चों की किसी भयंकर गलती पर कहती हैं कि क्या नाक कटवा ली तूने। इस प्रकार इस अपमान का अर्थ ही नाक कटवाना था। भाव यह था कि शूर्पणखा को इतना अधिक अपमानित किया गया था कि इसे अपने नाक कटाने के समान ही वह समझने लगी। हम जानते हैं कि रावण की इच्छा थी कि युद्ध को लंका ले जाया जावे। अयोध्या भी इस इच्छा को ही निरंतर अपने अंदर सजोए हुए था। इस लक्ष्य को कारण ही जब अयोध्या को अपनी अंतिम इच्छा पूर्ण करने का अवसर दिखाई दिया, जिसके लिए वह सीता को साथ लेकर आए थे, आज से लगभग पचास वर्ष पहले भारत में प्रकाशित होने वाली एक पत्रिका जिसका नाम सरिता है, में एक लेख प्रकाशित हुआ था। इस लेख में लिखा था कि श्री राम चाहते थे कि रावण उनकी पत्नी को उठाकर लंका ले जावे ताकि उन्हें लंका पर आक्रमण करने का बहाना मिल जावे। रामानंद सागर ने भी रामायण पर एक धारावाहिक बनाया था, जिसे आज कोविड के इन दिनों में अनेक चैनलों पर दिखाया गया, दिखाया जा रहा है। इस धारावाहिक में भी एक अवसर दिखाया गया कि श्री राम ने सीता को महाराज अग्निदेव के पास गुप्त रूप से छोड़ दिया और उसके बदले में सीता की शक्ल की ही एक अन्य महिला को रख लिया ताकि रावण इसे अपहरण करके लंका ले जावे। उसे यह कहते हुए कि रावण ने सीता का अपहरण कर लिया है, इसीलिए वह लंका के साथ युद्ध करना चाहते हैं। इस बात की भनक तो अपने उन्होंने अपने छोटे भाई लक्ष्मण को भी नहीं लगने दी। जैसे कि अयोध्या और श्री राम का अनुमान था, ठीक वैसे ही हुआ। रावण ने मरीचि नामक एक व्यक्ति की कुटिल वेश में सोने का हिरण के रूप में श्री राम की कुटिया के आसपास कुचाले भरने के लिए भेजा ताकि वह श्री राम और लक्ष्मण को दूर ले जा सके और फिर वह सरलता से सीता का हरण कर ले। हुआ भी ठीक वैसा ही। और स्वर्णिम मृग कुटिया के पास कुलाचे मरने लगा, जिसे देखकर सीता ने उस हिरण को पकड़ने के लिए अपने पति को कहा। राम चाहते थे कि सोने का मृग नहीं होता। वह समझ गए कि आज उनकी बनाई हुई योजना पूर्ण होने जा रही है। बस फिर क्या था, उन्होंने अपना धनुष और तृणीर उठाया, हिरण के पीछे हो लिए। कुछ दूर जाने पर एक तीर हिरण को लगा और वह घायल हो गया। इस अवस्था में भी रावण के कृपाण से बचने के लिए वह चिल्लाया कि हे भ्राता लक्ष्मण, मुझे बचाओ। इस बात को अब भी सब लोग सरलता से समझ सकते हैं। उस समय के लक्ष्मण, सीता, यहाँ तक कि श्री रामचंद्र जी भी समझते थे। इस पर वह चिल्लाया तो यह आवाज़ उसकी कुटिया तक पहुँचती है, जिसे उस समय लक्ष्मण और सीता रुके हुए थे वहाँ पर। समझ सकते थे कि इस प्रकार की आवाज़ उन तक पहुँच सकती है तो प्रत्युत्तर भी वह चिल्लाते हुए पूछ सकते थे कि भ्राता राम क्या हुआ, मैं सहायता के लिए माता जी को अकेला छोड़कर आऊँ क्या। उधर श्री राम भी समझ सकते थे कि इस आवाज़ को सुनकर सीता ही निश्चित सहायता के लिए लक्ष्मण को भेज देंगी। यह कुटिलता ही इससे बचने के लिए वह चिल्लाकर कह सकते थे कि मुझे कुछ नहीं हुआ है लक्ष्मण, इधर सीता को अकेले छोड़कर मत आना। परिणाम स्वरूप लक्ष्मण अयोध्या की बनाई हुई योजना के अनुसार वहाँ से राम की सहायता के लिए चला जाता है और फिर रावण के लिए सीता हरण का मार्ग साफ हो जाता है। उन दिनों जंगलों में निवास करने वाली एक जाति होती थी जिसे गिद्ध कहा जाता था। इस जाति के राजा का नाम जटायु था। जिस प्रकार रावण के पास वायु मार्ग से जाने के लिए विमान था, उसी प्रकार राजा के पास भी एक विमान था। इस विमान से वह राजा उसने सीता के चिल्लाने की आवाज़ सुनी और उसने देखा कि रावण एक महिला को वायु मार्ग से भागा ले जा रहा है। उसने उस दुष्ट को ललकारा, महिला को छुड़ाने के लिए युद्ध भी किया, किंतु युद्ध में बुरी तरह से घायल हो गया। इसे सौभाग्य ही कहें कि जब राम और लक्ष्मण जी सीता को खोजते हुए उधर से निकले तो घायल पड़े जटायु ने उन्हें बताया कि सीता का अपहरण कर लंका का राजा रावण ले गया है। इस समय तक एक विशाल सेना इन दोनों भाइयों के साथ मिलती है। यह सेना जंगल के लोगों की ही थी। इस जाति के लोगों को वानर कहा जाता है। मैं तो यह भी मानता हूँ कि इस सेना का एक बड़ा भाग अयोध्या में गुप्त रूप से आई सेना का ही रहा होगा। इस सेना की सहायता से अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हुए आठ योजन की दूरी का पुल केवल आठ दिन में तैयार कर दिया और इतना मजबूत कि लगभग ग्यारह लाख वर्ष बीतने के पश्चात भी यह पुल रामेश्वरम से श्रीलंका तक आज भी ज्यों का त्यों खड़ा है। इससे शत्रु दल में भय पैदा हो गया। कहा जाता है कि शत्रु को भयभीत कर अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना लाभदायक होता है। इस नीति के लिए ही हनुमान जी लंका गए थे, जहां उन्होंने सीता जी को सांत्वना दी। दो और कार्य भी कर दिए वहां पर। एक तो कि रावण के भाई विभीषण जी के मन में श्री राम के प्रति आस्था के बीज को बो दिया, तो दूसरे लंका के लोगों में आपसी कटुता भी भर दी, जिसे आग लगाना कहा जाता है। इस प्रकार लंका दो गुटों में बढ़ गई। एक समय के बाद रावण का भाई भी रावण की दुष्टता के कारण उसका साथ छोड़कर श्री राम के साथ जा मिला। इस प्रकार लंका पूरी तरह से बढ़ गई थी, जिसकी शक्ति बहुत कम हो गई। युद्ध हुआ, शत्रु दल ने खूब कुचालें चली, किंतु राम और उनकी सेना के सामने उनकी एक न चली। विभीषण को श्री राम ने अपने भाई के साथ युद्ध लड़ने की अनुमति तो नहीं दी, किंतु समय समय पर आवश्यकता अनुसार विभीषण से सलाह अवश्य लेते रहे। इसका परिणाम हुआ कि रावण युग का अंत हो गया और अब लंका पर श्री राम ने विभीषण को राज्यासीन कर दिया। स्वयं वहां से एक विमान लेकर अयोध्या के लिए रवाना हो गए, क्योंकि अब चौदह वर्ष पूर्ण करने के लिए एक ही दिन शेष रह गया था। अयोध्या आने पर श्री राम, लक्ष्मण और सीता जी का भव्य स्वागत हुआ। जिस शूर्पणखा के कारण राम रावण युद्ध हुआ था, वह महिला लंका से रावण का आधिपत्य समाप्त होने पर फिर से बदले की आग में जलते हुए अयोध्या में ही रूप बदल कर रहने लगी थी और नित्य प्रति कुटिलता से राम राज्य को तोड़ पैदा करने का प्रयास कर रही थी। अपने इस प्रयास में उसे सफलता भी मिल रही थी, क्योंकि बहुत से नगर सेठ उसकी कुचालों का भाग बन चुके थे। इन कुचालों के परिणाम स्वरूप सीता जी को एक बार फिर वनों के मुंह की ओर जाना पड़ा। उनसे दो संतानों का जन्म दिया। उन संतानों का लालन पालन इस प्रकार किया गया कि यह दोनों बालक भी अपने पिता के समान बाल्यकाल में ही अद्वितीय योद्धा बन गए। रावण की मृत्यु के पश्चात जो कुछ आतंकवादी उसके साथ बचे थे, वह इस देश में एक बार फिर आतंक का वातावरण बना रहे थे। इन दोनों बालकों ने एक एक कर इन आतंकवादियों का नाश करना आरंभ कर दिया। अंत में शूर्पणखा को भी समाप्त करने में वे सफल हुए। इस प्रकार रामायण अयोध्या में पूर्ण शांति ठीक उसी प्रकार स्थापित हो गई जिस प्रकार पंजाब के पूर्व राज्यपाल सुरेंद्र कुमार सुपुत्र बलिदानी महाशय राजपाल तथा उनके मार्ग पर आगे बढ़ रहे बेअंत सिंह ने पंजाब से आतंकवादियों को चुन चुनकर मौत के घाट उतारा और पंजाब में शांति स्थापित की। कुछ इस प्रकार का कार्य ही हमारे आज के प्रधानमंत्री भी कर रहे हैं। वह चुन चुनकर आतंकवादियों को मारा जा रहा है। हाँ, कोई आतंकवादियों को दिल से अपने में सुधार की क्षमा मांगता है तो कोई आतंकवादी तो उसे आतंकवादियों का साहस बढ़ाते हुए साथ मिलाकर अपने पुनर्वास की व्यवस्था भी कर रहे हैं, जिसका परिणाम यह है कि आज हमारे देश में कुछ विरोधी राजनेता सत्ता के भूख में विदेशियों के हाथ खेल रहे हैं। हमारी जनता का ही एक भाग प्रधानमंत्री के कार्यों का विरोध करता दिखाई दे रहा है, किंतु हमारे प्रधानमंत्री एक मस्त हाथी की तरह निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। सेना को किसी शत्रु के दो दो हाथ करने की खुली छूट दे रखी है। शत्रु के घर में घुसकर उसे मारने के कार्य करते हुए भी किसी भय का अनुभव नहीं करते। इसका ही परिणाम है कि आज चाहे पाकिस्तान हो या चीन, आंखें तो दिखाते हैं किंतु हमारे प्रधानमंत्री के दृढ़ साहस के सामने उनकी एक नहीं चलती। ठीक उसी प्रकार ही दुनिया भर में मोदी मोदी हो रहा है, जिस प्रकार सब श्री राम के नारे लगाते रहते हैं। सब में संकेत यह जाता है कि शत्रु को विजय के लिए आवश्यक है कि शत्रु को ससंकित समझिए, उसकी शक्ति को क्षीण करने का उपाय कीजिए। शत्रु की शक्ति को समझने के पश्चात उसे विभाजित कीजिए, उसे निरुत्साहित कर दो, उसमें फूट का बीज डाल दो। उसके साथ ही अपने साथियों को एक बनाए रखो, अपनी सैन्य शक्ति को भी लगातार बढ़ाओ, एक विश्व की सर्वश्रेष्ठ सेना बनाओ, विदेशों में भी अपना प्रभाव बढ़ाओ, शत्रु का प्रभाव कम करो। ऐसा करने से ही उग्रवाद का नाश होगा, शत्रु देश हमारे सामने अपना सर झुकाने में बाध्य होगा। यही तो सफलता का एकमेव रहस्य है। यहाँ मैंने जो कुछ लिखा है यह सत्य है या नहीं मैं नहीं जानता, किंतु मेरा मन यह करता है, यह अनुमान है, संभवतः इस प्रकार ही की अवस्था रही होगी श्री राम के समय इस प्रकार के ही प्रयास किए गए होंगे, जैसे अयोध्या, उनके शासनकाल, उनकी सेना, वहाँ के नागरिकों की सुरक्षा मिली होगी, उससे प्रसन्नतापूर्वक निर्भय जीवन आरंभ किया होगा। सब लोग सुखी थे, किसी को भी कोई कष्ट नहीं था। समय पर वर्षा होती थी, समय पर वृक्षों में फल लगते थे, कभी किसी के पिता जीवित रहते हुए उस बालक की मृत्यु नहीं होती थी। सब का कारण था कि प्रत्येक परिवार दोनों समय अग्निहोत्र यज्ञ करता था। बस इसी का परिणाम था कि उस काल में वायुमंडल पूरी तरह से स्वच्छ था, प्रकृति का पूर्ण साथ उस समय के लोगों को मिलता था। इस कारण तुलसीदास जी को लिखना पड़ा होगा कि देहिक देविक भौतिक तापा, राम राज्य नहीं काहू ही बापा, बर बैरुना बेर प्रीति सन कोऊ, राम राज्य बिनु विषमता खोई। नमस्ते जी, धन्यवाद। ओम। यह लेख के लेखक थे वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। आपको बता दें कि यह लेखक के अपने विचार हैं, अनुमान हैं इस तरह का। साथ ही साथ हम आपको यह भी बता दें कि इस तरह के अन्य प्रेरणादायक लेखों के लिए, वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।